हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे EPACK Durables IPO के फर्स्ट डे सब्सक्रिप्शन के बारे में। तो दोस्तों आज पहला दिन था इस इशू का और पहला दिन कैसा रहा ये हम समझने वाले हैं, कितना पैसा निकल कर आया है फर्स्ट डे को। तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर, लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सबसे पहले सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। So friends, EPACK Durables IPO open हो चुका है, आज फर्स्ट डे था। अब इस इशू के अंदर आप पैसा कब कब लगा सकते हैं? ट्वेंटी सेकेंड और ट्वेंटी थर्ड जनवरी। अगर आप सोच रहे हैं कि कल बाजार खुलेगा तो कल मैं लगा सकता हूँ, तो आप लगा लीजिएगा, लेकिन वो एप्लीकेशन ट्वेंटी सेकेंड को ही काउंट होगी, ट्वेंटी को नहीं काउंट होगी। क्यों? बिकॉज दोस्तों IPO जो ओपन है वो उन्नीस, बाईस और तेईस जनवरी, इन तीन दिन को ही है। फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर की, दो सौ अट्ठारह से दो सौ तीस रुपये का इसका प्राइस बैंड है। सिक्सटी फाइव शेयर्स का दोस्तों लॉट साइज रखा गया है। कुल मिला के six hundred and forty point zero five crore का दोस्तों इस IPO का साइज़ है, जिसमें से चार सौ करोड़ का है फ्रेश इशू और बाकी का बचा हुआ दो सौ चालीस पॉइंट शून्य पाँच करोड़ का है ऑफर फॉर सेल। लिस्टिंग कहाँ पर होगी इसकी? बी एस ई, एन एस ई दोनों के ऊपर इस IPO की लिस्टिंग होने वाली है। फ्रेंड्स, इस IPO के लिए आपको एक लॉट में 65 शेयर्स मिल रहे हैं, जिसकी वैल्यू कितनी होने वाली है? Fourteen thousand nine hundred fifty rupees. Retail के लिए दोस्तों मैक्सिमम आप चाहे तो थर्टीन लॉट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बट मैंने आपको हमेशा बताया कि दोस्तों जब भी इशू ओवर सब्सक्राइब हो जाता है तो अगर आप तेरह लॉट भी लगाएंगे तो आपको अगर अलॉटमेंट आना होगा, वैसे तो देखिए अलॉटमेंट कंफर्म नहीं है, बट अगर आपको अलॉटमेंट आ भी जाता है तो तेरह में से कितने लॉट मिलेंगे आपको? कुल मिलाकर एक लॉट मिलेगा। तो ज़्यादा बेहतर क्या होता है कि हमेशा एक लॉट ही लगाए रिटेल में। मैक्सिमम अगर आप लगाना चाहते हो आप लगा सकते हैं, बट ज़्यादा बेहतर क्या होता है एक लॉट लगाएं। बट अगर आपको ज़्यादा लॉट्स के लगाना है तो फिर go for small H N I, जिसकी वैल्यू कितनी है फोर्टीन लॉट्स है, जिसमें आपको नौ सौ दस शेयर मिलेंगे, उसकी वैल्यू है two lakh nine thousand three hundred rupees. ठीक है, मैक्सिमम इसमें सिक्सटी सिक्स लॉट्स लगा सकते हैं। अगर आपको इससे भी आगे जाना है तो सिक्सटी सेवन लॉट्स के लिए आपको जाना पड़ेगा, जिसमें आप बिग एच एन आई में गिने जाएंगे, जहाँ पर कुल मिला के four thousand three hundred and fifty five shares आपको मिलेंगे, जिसकी value ten lakh ten lakh one thousand six hundred fifty rupees होने वाली है। तो होपफुली आपको समझ में आ चुका होगा कि कितनी कितनी वैल्यू है। सब्सक्रिप्शन से पहले ये समझ लेते हैं कि दोस्तों कितना कितना ऑफर किया गया है हर एक कैटेगरी को। सो फ्रेंड्स, इस इशू में एंकर इन्वेस्टर से ऑलरेडी कंपनी ने थर्टी परसेंट इशू जो है वो रेस कर लिया है, करीबन one ninety two point zero two crore already anchor investors को एलोकेट कर दिए हैं। उसके बाद ट्वेंटी परसेंट जो बचता है वो है क्यू आई बीज के लिए करीबन one twenty eight point zero one crore. पंद्रह परसेंट जो है वो दिया जाएगा एच एन आईज को, कुल मिला के ninety six point zero one crore. तो इस तरीके से दोस्तों thirty plus twenty fifty and plus fifteen is sixty five. और बाकी का जो पैंतीस परसेंट है वो किसको दिया गया है? रिटेलर्स को, दो सौ चौबीस करोड़। यानी सबसे ज़्यादा जो बड़ा पोर्शन है वो रिटेल कैटेगरी के पास है, फिर उसके बाद है क्यू आई बीज और फिर है H N Is. H N Is में भी याद रखिएगा दो कैटेगरी होती है, बिग और स्मॉल। बिग एच एन आईज को टेन परसेंट दिया जाता है और स्मॉल एच एन आईज को फाइव परसेंट दिया जाता है। तो कुल मिलाकर इस तरीके से शेयर्स को यहाँ पर स्प्लिट किया गया है, हर एक कैटेगरी को इतना इतना पोर्शन दिया गया है और इस तरीके से हंड्रेड परसेंट ये इशू आपको देखने को मिल जाता है। तो आप समझते हैं दोस्तों पहला दिन कैसा रहा इस कंपनी का, कितना सब्सक्रिप्शन इस IPO को रिसीव हुआ है।
So friends first day Q I B ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं दिखे ओनली वन परसेंट जी हाँ ओनली वन परसेंट जो है Q I B portion subscribe हुआ है। कुल मिला के क्यू आई बीज को आप नोटिस कर सकते हैं fifty five lakh sixty five thousand and six hundred seventy shares दिए गए बट कुल मिला के मात्र thirty thousand one hundred sixty shares के लिए एप्लीकेशन आई है, जो कुल मिला के पॉइंट सिक्स नाइन करोड़ होता है। इसका मतलब क्या कि क्यू आई बीज इस I P O में इंटरेस्टेड नहीं है? ऐसा नहीं है। देखिए first day Q I B ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहते हैं और ऑब्वियसली देखिए सैटरडे संडे है तो इसलिए क्यू आई बी हमेशा कब लगाते हैं? ऑन द लास्ट डे आप सबको पता ही है, जो लोग लगातार वीडियो देख रहे हैं उनको बताइए आखिरी दिन क्यू आई बी का पैसा आता है फ़र्स्ट डे अगर क्यू आई बी का पैसा नहीं आया तो इसका मतलब ये नहीं कि इस IPO खराब है बेसिकली वो फ़र्स्ट डे लगाते नहीं है। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की 84 परसेंट जी हाँ 84 परसेंट दोस्तों जो एच एन आई पोर्शन है वो सब्सक्राइब हो गया है पहले दिन कुल मिलाकर आप नोटिस कर सकते हैं forty one lakh seventy four thousand two hundred fifty three shares दिए गए but thirty five lakh fourteen thousand two hundred twenty five shares के लिए एप्लीकेशन जो रिसीव हो चुकी है, कुल मिलाकर पहले दिन अस्सी करोड़ के आसपास आए हैं Q I B sorry H N I से। इसमें बिग एच एन आई ने करीबन पॉइंट सिक्स फाइव टाइम्स और स्मॉल एच एन आई ने वन पॉइंट वन एट टाइम्स लेकिन मेजरली पैसा किसकी तरफ़ से आया है? बिग एच एन आई की तरफ़ से forty two point nine three crore and thirty seven point nine zero crore आया है स्मॉल एच एन आई से। लेकिन याद रखिएगा स्मॉल एच एन आई का पोर्शन छोटा रहता है ओनली फाइव परसेंट रहता है, इसलिए वो एक गुना ऑलरेडी बढ़ चुका है। लेकिन बिग एच एन आई का कितना बढ़ा है? ओनली सिक्सटी फाइव परसेंट इसके बाद आती है रिटेल कैटेगरी और रिटेल कैटेगरी पहले दिन दोस्तों 1.21 टाइम सब्सक्राइब होने में कामयाब हुई है, यानी एकमात्र ऐसी कैटेगरी है ये जो फुली सब्सक्राइब हो पाई है अभी तक, जो है रिटेल की। कुल मिलाकर रिटेल को ninety seven lakh thirty nine thousand nine hundred twenty three shares दिए गए, बट अभी तक दोस्तों जो रिटेल है उनके द्वारा एक करोड़ शेयर्स के लिए एप्लीकेशन जो है वो रिसीव हो चुकी है, एक करोड़ सत्रह लाख शेयर्स के लिए। कुल मिला के two seventy point zero four crore के आसपास रिटेलर्स ने लगा दिया है। और पहले दिन दोस्तों ये जो इशू है वो थ्री बाई फोर भरने में कामयाब हो चुका है। तो करीबन सेवेंटी एट परसेंट ये इशू सब्सक्राइब हुआ है, तीन सौ इक्यावन करोड़ के आसपास पहले दिन इस IPO को रिसीव होते हुए नजर आए। तो फ़र्स्ट डे तो दोस्तों कंपनी का ठीक ठाक रहा। ज़रूर आप क्वेश्चन कर सकते हैं कि बहुत सारे इशूज से बड़े आते हैं लेकिन पहले दिन फुल भर जाते हैं, तो ज़रूर देखिए वो उस कैटेगरी वाला IPO भी नहीं है ये कि जहाँ पर दोस्तों पहले दिन पूरा इशू जो है वो सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिला है। एंड यहाँ पर आप खुद नोटिस कर सकते हैं कि हाँ फर्स्ट डे ठीक ठाक पैसा आया, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा आपको पैसा आता हुआ नजर आया। तो उसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न सिंपल है कि दोस्तों कंपनी तो शानदार है, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट ये वो इशू हो सकता है जहाँ पे आपको लिस्टिंग गेन मिले तब भी मिनिमम मिले। इसलिए इस इशू के अंदर सिंपल सी बात है जो आपको ध्यान में रखनी है, अगर आप इस IPO में पैसा लगा रहे हैं तो एक बात आपको ध्यान में रखना है कि हो सकता है कि दोस्तों यहाँ पर लिस्टिंग गेन आपको ना मिले, हो सकता है कि ये पार पे लिस्ट हो जाए, नहीं जो इसका इशू प्राइस है उसी पे लिस्ट हो जाए, हो सकता है कि थोड़ा बहुत नीचे भी हो जाए, या फिर हो सकता है कि पंद्रह बीस परसेंट लिस्टिंग पर भी देके चल जाए। बट क्या वो मैटर करता है, वो है बाज़ार। अगर दोस्तों बाज़ार अच्छा रहा तो हो सकता है कि अच्छा लिस्टिंग दे जाए, लेकिन बाज़ार ख़राब रहा तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत यहाँ पर आपको डिस्काउंट में भी इसकी ओपनिंग होती हुई देखने को मिले। तो इसलिए अगर आप IPO में लगा रहे हैं तो ये सोच के लगाइएगा कि आपको ये लिस्टिंग गेन हो सकता है कि मिले और हो सकता है कि ना भी मिले, तो जो रिस्क की इन्वेस्टर्स हैं वो डेफिनेटली इस इशू के अंदर पैसा लगा सकते हैं। अगेन ये मेरी राय। बाकी अगर आप लगाना की सोच रहे हैं तो किस बेसिस पे लगाएं? देखिए कंपनी शानदार है और कंपनी बढ़िया कारोबार करती है, जैसे कि एक अंबर एंटरप्राइजेज है, वो भी ऐसे दमदार, वैसे दमदार कंपनी ज़्यादा देखिए वैसी कंपनीज काम नहीं करती है। इस इशू के अंदर आपको कम से कम एक दो साल का टाइम होराइजन रखना पड़ेगा, तब जाके दोस्तों अच्छा पैसा बन सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी है। ज़रूर देखिए जो वैल्यूएशंस है जो आप वैल्यूएशन देखेंगे तो ई पैक के करीबन 56.40 के प्राइस टू अर्निंग पे है। अंबर मिलता है करीबन 66.28 की प्राइस टू अर्निंग पर। Then P G Electroplast 67, Dixon 139 और एल एन इलेक्ट्रॉनिक्स चौबीस, राइट। तो वैल्यूएशंस सबके आपको काफ़ी अलग अलग देखने को मिलेंगे, लेकिन मेजरली देखिए आप इसको अंबर एंटरप्राइजेस से एक बार कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो कंपनी ने देखिए वैल्यूएशन के हिसाब से आप देख सकते हैं कि 66 की प्राइस टू अर्निंग पे ये ट्रेड कर रहा है, तो ये तो छप्पन की प्राइस टू अर्निंग पे लेकर आए, बट ये है कि यहाँ बहुत ज़्यादा जगह नहीं छोड़ी है। और देखिए हर कंपनी के देखिए अलग-अलग थोड़े से यहाँ पर वैल्यू होती है, तो उस तरीके से हम एग्जैक्ट नहीं कह सकते कि अगर अंबर 66 पर ये ट्रेड कर रहा है तो ये भी 66 पे ट्रेड करे। हो सकता है कि देखिए छप्पन ही इसके लिए सही हो, 56 का प्राइस अर्निंग ही सही हो, तो उस हिसाब से आपको देखना रहता है। बट हाँ, जैसे मैंने कहा कि कंपनी बढ़िया है, कंपनी में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे फंडामेंटल्स है, अच्छे प्रमोटर्स है, बट यही है कि अगर आप सोच लगा रहे हैं तो वो भी सोच के लगा कि थोड़ा बहुत रिस्क यहाँ पर आपको लेना पड़ेगा। जिसकी करंट ग्रे मार्केट है वो है अराउंड थर्टी फोर रुपीज़, ठीक है। तो चौंतीस रुपये इसकी ग्रे मार्केट चल रही है। ग्रे मार्केट भी अगर आप नोटिस करेंगे तो एक समय पे पंद्रह रुपये पे शुरू हुई थी, अब थर्टी फोर रुपीज़ के आसपास करेंटली चल रही है। लगातार ग्रे मार्केट बढ़ रही है, अच्छी बात है। बट जैसा मैंने कहा ये डिपेंड किस पे करेगा, मार्केट कंडीशन पे। अगर मान लीजिए बाजार यहाँ से नीचे चल जाता है तो ग्रे मार्केट में भी गिरावट की एक्सपेक्टेशन आपको करनी पड़ेगी। तो इसलिए वो सोच के लगाए कि अगर आपको IPO मिल जाता है तो हो सकता है फ़ायदा भी हो जाए, हो सकता है कि फ़ायदा ना भी हो, तो आप थोड़ा सा इसको होल्ड कर सकते हैं। अगर ये आपकी ताकत है तो फिर आप बिल्कुल इस इशू के अंदर लगाइए। बाकी अगेन ऑप्शंस आपके पास बहुत सारे अवेलेबल है। मेन बोर्ड नहीं है अच्छा तो एस एम ई अच्छा है, राइट। एस एम ई अच्छे नहीं है तो एक और मेन बोर्ड आने वाला है जो मंडे से ओपन होगा। तो ऐसा आपके पास ऑप्शन है, ऐसा नहीं कि ये आखिरी चांस आपके पास, अ, मौका है, फिर आखिरी कोई ऑप्शन है, ऑप्शंस काफ़ी सारे अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। बाकी आप लोगों का क्या व्यू है, क्या आप अप्लाई करेंगे या फिर अवॉइड करेंगे, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.